हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब लोग? Sir Rahul Dudi this side, your chemistry educator. बेटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट, जिस अपडेट का आप सब लोगों को वेट था, इंतजार था cbse class 12th के स्टूडेंट्स, कि सर हमारा जो इवैल्यूएशन क्राइटेरिया है मार्क्स के लिए वो क्या होने वाला है। तो cbse ने सुप्रीम कोर्ट में जो पूरा डिसीजन है, है ना, जो कैसे हम लोग मार्क्स इवैल्यूएट करने वाले हैं, सारा सब कुछ सबमिट कर दिया है। और एक क्विक अपडेट दे देता हूं आपको, इसके डिटेल में आपको आगे बताऊंगा क्या क्या कंसिडर किया जाने वाला है इस मार्क्स इवैल्यूएशन में। देखो क्लास टेंथ के मार्क्स, इलेवेंथ के मार्क्स और ट्वेल्थ के प्री बोर्ड्स के मार्क्स, ये सारी चीजें इसमें कंसिडर की जाएंगी फॉर थ्योरी, है ना, थ्योरी के लिए। और प्रैक्टिकल्स के जो मार्क्स रहेंगे, जो आपके स्कूल वालों ने आपके प्रैक्टिकल्स के मार्क्स भेजे होंगे, वो इसमें इंक्लूड किए जाएंगे, ठीक है। अच्छा, क्लास टेंथ और इलेवेंथ का कौन कौन से सब्जेक्ट लिए जाएंगे? जो आपके पांच सब्जेक्ट थे उसमें से जो बेस्ट ऑफ थ्री होगा उसको कंसिडर किया जाएगा। मतलब वो तीन सब्जेक्ट जिसमें आपके सबसे ज्यादा मार्क्स हैं उन सब्जेक्ट्स को कंसिडर किया जाएगा फॉर मार्क्स इवैल्यूएशन, ठीक है। सो ये अपडेट है अभी तक के लिए। और दूसरा ऑप्शन भी cbse ने ये दिया था कि हम लोग अभी भी आ, क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड का जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवा सकते हैं इन अ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, जो उन्होंने स्पेसिफिक वर्ड यूज किया। बट सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि नहीं, एक बार जो आपने डिसीजन ले लिया है इसको वापस रोल बैक नहीं किया जा सकता। हालांकि हाँ, हम लोग इस पे, आ, ये कह सकते हैं, स्टूडेंट को चॉइस दे सकते हैं कि जो एग्जाम देना चाहे वो बाद में एग्जाम दे सकता है। ऑलराइट, सो अब इस पे फाइनल डिसीजन क्या होने वाला है ये एक्सपेक्टेड है जो कोर्ट की नेक्स्ट हियरिंग होने वाली है उसमें। तो आपके क्या व्यूज हैं कि इलेवेंथ, ट्वेल्थ और टेंथ इन तीनों के जो मार्क्स इंक्लूड किए जाने वाले हैं, आपका जो फाइनल रिजल्ट बनेगा उसमें आपका जो कमेंट है, आपका जो रिएक्शन है, एक बार मुझे इस कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और इसका जो डिटेल्ड आपको रिपोर्ट है वो अभी थोड़ी देर में आपको चैनल पे मिल जाएगा।